Morning to all my dear students. Jai Shri Swaminarayan. So today we are going to learn about poem number 9, The Kitty Ran Up the Tree. क्या नाम है पोएम का? The kitty ran up the tree. मतलब किटी होती है वो ट्री के ऊपर चढ़ती है, ऐसे भागती है। तो क्या पढ़ना है इस पोएम में हमको? एक किटी होती है जो कि एक कैट का नाम होता है किटी। वो क्या करती है? ट्री पे चढ़ती है। कैसे चढ़ती है और किस तरीके से चढ़ती है वो हमको इस पोएम में पढ़ना है। So let's start the poem. The kitty ran up the tree, the kitty ran up the tree. Her nose went up and her toes went up and the kitty ran up the tree. क्या है? किटी जो है एक कैट का नाम है, वो ट्री पे चढ़ती है, ऐसे भागती है ना, तो उसको क्या बोलते हैं? Kitty ran up the tree. Her nose went up, पहले उसका नोज़ ऊपर जाता है। ये देखो कैसे किटी जा रही है ना, इसमें दिखा रहा है पिटो किटी ये ऊपर चढ़ रही है ऐसे, तो पहले उसका नोज़ ऊपर जा रहा है and her toes went up, फिर पहले नोज़ जाएगा फिर टोज़, मतलब जो पाँव की फिंगर्स होती है उसको टोज़ बोलते हैं, तो पहले उसका नोज़ ऊपर जाएगा फिर टोज़ ऊपर जाएंगे। And the kitty ran up the tree, और इस तरीके से किटी ट्री के ऊपर जाती है। Why did she climb the tree? To see what a kitty could see. But all she could see at the top of the tree was the tip of the top of the tree. क्या है? Why did she climb the tree? वो ट्री पे क्यों चढ़ती है ये पूछ रहे हैं हम। To see what a kitty could see, वो देखने के लिए कि किटी ट्री के ऊपर से सब कैसे देखना चाहती है कि हम ट्री के ऊपर जाते हैं तो हमें सब कैसा दिखता है। वो क्यों जाना चाहती है ऊपर? क्योंकि वो ट्री के ऊपर जाके ये देखना चाहती है कि हमको ट्री के ऊपर से चीज़ें कैसे दिखती है। तो at the top of the tree मतलब सबसे ऊपर ट्री के कैसे दिखता है, was the tip of the top of the tree, मतलब एकदम टॉप टिप पे चढ़ जाती है वो एकदम से। So the kitty came down the tree, the kitty came down the tree, her nose came down and her toes came down and the kitty came down the tree. क्या है वो? टॉप ऑफ द ट्री मतलब सबसे ऊपर चली जाती है और एकदम टिप मतलब एकदम नोक पे आ जाती है ट्री पे। फिर वो देखती है कि वहाँ से चीज़ें कैसे दिखती है। फिर देखने के बाद the kitty came down the tree, kitty came down the tree, फिर वो नीचे आती है, ट्री के नीचे आ जाती है। Her nose came down and her toes came down. क्या है?
जैसे वो पहले ऊपर चढ़ी थी, पहले उसका नोज़ ऊपर जाता है, फिर उसका टोज़ ऊपर जाता है, इसी तरह वो नीचे भी वैसे ही उतरती है। Her nose came down and her toes came down. उसका नोज़ नीचे आता है और टोज मतलब पैर के फिंगर्स नीचे आते हैं। And the kitty came down the tree. और इसी तरीके से किटी नीचे आ जाती है। तो आपको समझ में आया कि किटी कैसे ऊपर जाती है और कैसे नीचे आती है। पहले उसका नोज़ जाता है, फिर टोज जाता है। और वो क्यों जाती है? सब देखने के लिए कि ट्री के ऊपर से tip of the top of the tree की चीज़ें कैसी दिखती है, वो देखने के लिए जाती है। I hope you all understand this poem. Okay, thank you.